Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज का मेरा जो टॉपिक है वो उन लेडीज़ के लिए है जो पतंजलि का हेयर कलर यूज़ करना चाहती हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपने परचेज़ किया है पतंजलि का हेयर कलर तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि कैसे हमें इसको अप्लाई करना है और उसके क्या benifits हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखते हैं कि कैसे हमें इस हेयर कलर को मिक्स करना है। तो जो मेरे पास हेयर कलर है पतंजलि का, मैंने इसमें डार्क ब्राउन कलर लिया है। Kesh Kanti hair colour cream and developer, ये डार्क ब्राउन हेयर कलर है, इसकी शेड है डार्क ब्राउन। तो इसमें आपको लाइट ब्राउन और नेचुरल ब्लैक और डार्क ब्लैक सब तरह के कलर मिल सकते हैं। तो मैंने डार्क ब्राउन कलर लिया है। तो जैसे कि इसमें लिखा है कि with the goodness of amla, bhringraj, coconut oil और नाइन और भी इसमें हर्ब्स हैं, जैसे कि आंवला, शिकाकाई, बहुत से ऐसे हर्ब्स हैं जो हमारे बालों के लिए बेहतर हैं। और इस इस पे इसकी जो एम आर पी है वो थर्टी फाइव रुपीज़ लिखी हुई है। तो ये थर्टी फाइव में आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो नो अमोनिया हेयर कलर है, ये लॉन्ग लास्टिंग कलर है और नेचुरल शाइन और कंडीशनिंग है इसमें। तो ये देखिए, मैं आपको इसको ओपन करके दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसा है। तो ये पाउडर हेयर कलर नहीं है, वैसे तो पतंजलि का पाउडर हेयर कलर भी आता है, लेकिन ये जो मैंने लिया है ये क्रीम हेयर कलर है। और ये देखिए, इसमें एक तो इसकी डिस्क्रिप्शन की जो स्लिप है वो निकली है। अगर आपने फर्स्ट टाइम इसको यूज़ करना है तो आप इसको खोल के पढ़ सकती हैं। और ये इसका एक ही पाउच है इसके अंदर, और मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कि कैसी है इसकी जो इस इसके अंदर जो क्रीम है वो एक है या फिर दो क्रीम्स हैं। तो ये मैंने यहाँ से कट किया है जहाँ से उन्होंने मार्क किया है, लेकिन मैं ये सारा ही कट करके आपको दिखाऊंगी। ये देखिए, ऊपर से मैंने कट कर लिया है क्योंकि मैंने ये सारा जो पाउच है वो यूज़ करना है। अगर आपने आ, कम यूज़ करना है तो आप इसका हाफ भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, एक ही पाउच के अंदर ये देखिए टू उन्होंने पार्टीशन की हुई है। एक के अंदर हमारी क्रीम है और एक के अंदर डेवलपर है। तो बहुत ही अच्छी इसकी पैकिंग है और क्रीम बेस्ड ये हेयर कलर है और बहुत ही आसान है ये मिक्स करने में, क्योंकि कोई भी दिक्कत हमें नहीं आएगी कि इसकी क्वांटिटी कितनी हमें डालनी है। ये उन्होंने क्वांटिटी जो है बिल्कुल इक्वल इसमें पैकिंग की हुई है।
तो हमें सिर्फ इसको ओपन करके और ये पाउच को प्रेस करते हुए ये दोनों चीज़ें निकाल लेनी है। और एक ही पाउच में होने के कारण ये देखिए ये क्रीम और डेवलपर जो है ये एक साथ ही इसमें से निकल रहे हैं और कोई भी दिक्कत की बात नहीं है कि कोई कुछ ज़्यादा या कम हो जाएगा इसमें। ये बिल्कुल इक्वल क्वांटिटी उन्होंने हमें बनाकर दी है। तो ये इसका सबसे बेस्ट है कि ये बहुत ही आसान है मिक्स करने में, कोई भी इसको अप्लाई करने से पहले आसानी से मिक्स कर सकता है। तो ये दोनों जो हैं ये देखिए हमारे पास कटोरी में आ चुके हैं। तो अब इनको हमें कम से कम पाँच मिनट तक मिक्स करते रहना है ताकि ये जो दोनों हैं हमारी क्रीम और डेवलपर ये अच्छी तरह से आपस में मिक्स हो जाएं। अगर ये अच्छी तरह से मिक्स होंगे तभी ये एक अच्छा कलर कलर जो है हमारे पास बन के सामने आएगा। तो पाँच मिनट तक इसको अच्छे से हमें मिक्स करते रहना है। तो ये देखिए ये अच्छे से मैंने पाँच मिनट तक इसको मिक्स कर लिया है। कितनी अच्छी देखिए क्रीमी सा इसका टेक्सचर है। तो बहुत ही आसान है मिक्स करने में। तो ये मैंने मिक्स कर लिया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स अब इसको अप्लाई करते हैं। तो मैंने अपने जो हेयर हैं वो वॉश किए हुए हैं। जब भी आपने कोई सा भी हेयर कलर यूज़ करना है आपको एक बार पहले हेयर वॉश करने ही होंगे। बालों में ऑयल बिल्कुल भी लगा नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ अच्छे से हमारा जो कलर है वो नहीं चढ़ पाएगा। और अब इसका कलर देखिए कुछ चेंज हो गया है, ये ब्राउनिश कलर में आ गया है। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि मैंने मैं किस कैसे इसको अप्लाई करती हूँ। तो फ्रेंड्स मेरे सिर्फ फ्रंट से ही थोड़े से जो हेयर हैं वो ग्रे हैं, पीछे से बिल्कुल भी ग्रे नहीं है। तो इसलिए मैंने ये पार्टीशन कर दी है। ओनली फ्रंट के जो हेयर्स हैं इनमें ही मैं लगाऊंगी हेयर कलर। और ये देखिए ये ऐसे छोटे छोटे सेक्शन अपने बालों के लेते जाना है और जो सेक्शन है इसको पकड़कर ब्रश की हेल्प से दोनों तरफ हमें ये हेयर कलर अप्लाई करना है। ये देखिए मैंने दोनों तरफ हेयर कलर अप्लाई किया है। अच्छे से दोनों तरफ ब्रश की हेल्प से अप्लाई करके इनको पीछे की ओर कर देना है। और अब हम सेकंड सेक्शन लेंगे, बिल्कुल छोटा सा सेक्शन और निकालेंगे। मोस्टली फ्रंट से ही लेडीज़ के जो हेयर्स हैं वो ग्रे होते हैं, तो हमें बड़े ही आराम से और ध्यान से, और हमारी स्किन पे ये कलर जो है वो नहीं लगना चाहिए, तो ये अच्छे से हमें अप्लाई करना है। ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ऐसे छोटे छोटे सेक्शन लेके हमें ये हेयर कलर अप्लाई करना है। और अगर हम बात करें कि इसके हंड्रेड परसेंट नेचुरल होने की, तो इसमें बहुत सी ऐसी इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि नेचुरल हैं, जैसे कि आंवला, शिकाकाई, भृंगराज, कोकोनट ऑयल और भी बहुत सी है इसमें इंग्रेडिएंट्स जो कि नेचुरल हैं। और अगर मैं आपको कहूँ कि ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है तो ये बात बिल्कुल सच नहीं हो सकती, क्योंकि अगर ये हेयर कलर है तो इसमें थोड़ा सा अमोनिया तो होगा तभी ये हेयर को कलर करता है, अदरवाइज़ हमारे हेयर्स पे ये कलर नहीं चढ़ पाता। लेकिन फिर भी मैं आपको ये एडवाइस दूंगी कि अगर आपने ammonia free hair colour natural कोई भी यूज़ करना है तो उसमें पतंजलि एक ऐसा हेयर कलर है कि जिसमें बहुत ही कम मात्रा में अमोनिया पाया जाता है। तो आप इसको बहुत अच्छे से अपने बालों में यूज़ कर सकते हैं बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि ये नेचुरल है और वैसे भी पतंजलि के प्रोडक्ट्स जैसे कि आप जानते हैं बहुत बेहतर होते हैं। तो इसका हेयर कलर भी बहुत ही अच्छा है। तो मुझे भी वैसे स्किन की एलर्जी हो जाती है, इसलिए मैं natural hair colour है वही यूज़ करती हूँ। और ये सारा हेयर कलर अप्लाई करने के बाद हमें कॉम्ब से ये देखिए ये सारा ऐसे अच्छे से फैला देना है। थोड़ा सा रखना है अपने पास फ्रंट पे अप्लाई करने के लिए। और ये कॉम्ब से अप्लाई करने के बाद हम थोड़ा सा और ऊपर अप्लाई करेंगे अच्छे से। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये हेयर कलर हमारे फ्रंट पे अप्लाई हो चुका है। स्किन पे नहीं लगना चाहिए, अगर लग भी जाए तो आप इसको कॉटन से रिमूव करते रहें। तो अच्छे से हमें ये हेयर कलर अप्लाई कर देना है और अपने बालों को पीछे के जो बाल हैं उनको टाई कर लेना है। तो ये जो हमारे पास पाउच है इसके ऊपर ही लिखा हुआ है कि थर्टी मिनट्स तक हमें इसे रखना है बालों में। तो थर्टी मिनट्स के बाद हम इसको वॉश करते हैं। तो फ्रेंड्स आफ्टर थर्टी मिनट्स मैंने अपने बाल वॉश कर लिए हैं। कोई भी माइल्ड शैम्पू, वैसे मैं लॉरियल का हेयर प्रोटेक्ट शैम्पू इस्तेमाल करती हूँ, हेयर कलर के लिए बहुत अच्छा होता है। और अच्छे से कंडीशनर भी आपने यूज़ करना है। और ये देखिए मेरे बालों में बहुत ही अच्छी तरह से ये कलर जो है वो चढ़ चुका है और मेरे बाल वैसे ही सिल्की सिल्की और शाइनी है आपके सामने, ये देखिए। तो मोस्टली लेडीज़ के जो फ्रंट के हेयर्स होते हैं वो झड़ना शुरू हो जाते हैं जब वो हेयर कलर अप्लाई करती हैं। तो देखिए मेरे बाल फ्रंट से कोई भी झड़े नहीं हैं, बहुत अच्छे हैं, हेल्दी हैं। तो ये हेयर कलर जो है बहुत बेस्ट है। अगर आप यूज़ करना चाहती हैं तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें और देखें कि अगर आपको ये बेस्ट लगता है तो आप इसको कंटिन्यू कर सकती हैं। तो ये देखिए मेरे बाल बहुत अच्छे से कलर हो चुके हैं और देखिए कोई भी बाल मेरा झड़ा नहीं है आफ्टर हेयर कलरिंग। तो अब मैं इसको सुखाऊंगी अच्छे तरह से और फिर आपको इसका रिज़ल्ट दिखाऊंगी। वैसे तो आपको रिज़ल्ट नज़र आ गया होगा कि बहुत अच्छे से मेरे बालों में ये हेयर कलर चढ़ चुका है और सिल्की और शाइनी मेरे बाल आपके सामने बने हुए हैं। तो होप फ्रेंड्स आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए और भी इन्फॉर्मेटिव टॉपिक्स मेरे से लेने के लिए और वीडियोस अच्छी सी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में अच्छे से टॉपिक के साथ। Take care.